Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। तो क्वेश्चन है, लाभांश का क्या आशय है, लाभांश के विभिन्न प्रारूपों की व्याख्या करें। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये गाइस ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट किया है, तो वीडियो को अंत तक केयरफुली देखें ताकि आपके एग्जाम में आए तो इसका आंसर आप इजी से दे सकें। तो सबसे पहले मैं इसका बेसिक अर्थ बता दूँ, लाभांश क्या है। लाभांश वह है जब किसी कंपनी के लाभ में भागीदारों का अंश होता है, यानी जब कोई कंपनी में दो साझेदार मिलकर कार्य करते हैं और उस व्यवसाय में जो लाभ होता है उस लाभ को एक दूसरे में बांटते हैं, यानी शेयरधारकों को दी जाती है। किसी ज्वाइंट स्टॉक कंपनी में लाभांश शेयरों के निश्चित मूल्य के आधार पर मिलता है। इस मामले में शेयरधारकों को उसके शेयर के अनुपात में डिविडेंड ग्रहण करना पड़ता है। डिविडेंड पैसे, शेयर या अन्य किसी रूप में दिया जाता है, तो इसे ही लाभांश कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। लाभांश का अर्थ, एक व्यवसायिक संस्था का उद्देश्य लाभ कमाना होता है। चाहे कोई भी व्यवसाय हो, उस व्यवसाय का उद्देश्य मेन होता है लाभ कमाना। यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण वित्तीय निर्णय होता है कि अर्जित लाभ का प्रयोग किस प्रकार किया जाए। मुख्य प्रश्न यह उठता है कि लाभ का पूर्ण उपभोग स्वामियों द्वारा किया जाए या उसे व्यवसाय में ही प्रतिधारित करके पुनर्विनियोग किया जाए। यानी स्वामियों, जो कंपनी के मालिक होते हैं, उन लोगों के बीच में यह डिसीजन लिया जाता है जो कंपनी से लाभ प्राप्त होता है उसका आपस में बंटवारा करे या फिर पुनर्व्यवसाय में ही उस पैसे को इन्वेस्ट किया जाए। एकल व्यापारी की दशा में इस प्रकार की निर्णय लेने में कोई भी समस्या खड़ी नहीं होती है। एक व्यापारी होता है उससे इस तरह का डिसीजन लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि वह उस व्यवसाय का अकेला मालिक होता है। इसी प्रकार साझेदारी संस्था की दशा में साझेदारी संलेख में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया होता है कि लाभ को साझेदारों स्वामियों में किस प्रकार वितरित किया जाएगा। हाँ, कंपनी संगठन स्वरूप की दशा में यह निर्णय कुछ जटिल अवश्य प्रतीत होता है, चूँकि कंपनी एक कृत्रिम व्यक्ति है और व्यवसाय के स्वामी अंशधारी अधिक और फैले हुए होते हैं, अतः लाभ के प्रयोग संबंधी निर्णय का भार कुछ व्यक्तियों के समूह पर ही होता है, जिन्हें संचालक मंडल कहते हैं। अन्य संगठन स्वरूपों की भांति कंपनी के कुछ लाभ के बंटवारे की समस्या भी या तो लाभ को स्वयं लाभ को व्यवसाय में ही प्रतिधारित करने की या स्वामियों को लाभांश के रूप में बांटने की होती है। लाभांश विभाज्य लाभ का वह भाग है जो कंपनी के सदस्यों को प्राप्त होता है, लाभांश कहलाता है। विभाज्य लाभ से आशय कंपनी के उन लाभों से है जो वैधानिक तौर पर कंपनी के स्वामियों के बीच बांटे जाते हैं। कंपनी लाभांश का अस्थायी प्रतिबंध अधिनियम संशोधित कंपनी लाभांश का अस्थायी प्रतिबंध अधिनियम 1974 संशोधित 1975 के अनुसार विभाज्य लाभ का अभिप्राय कंपनी के शुद्ध लाभ का वन बाय थ्री भाग यानी एक तिहाई भाग या कंपनी के सम अंशों के अंकित मूल्य पर भुगतान योग्य 12 परसेंट लाभांश की राशि व पूर्वाधिकार अंशों पर देय लाभांश की राशि में से जो भी कम हो से होता है। इस आशय के लिए शुद्ध लाभ वह लाभ होता है जो कंपनी अधिनियम 1956 की धारा तीन सौ चौरानवे के प्रावधानों के अनुसार हो और उसमें से आयकर की राशि हटा दी गई हो तथा कंपनी अधिनियम की धारा 205 के अनुसार ह्रास घटा दिया गया हो। लाभांश वस्तुतः कुल अर्जित आय में से समस्त व्ययों को घटाने के बाद व विशेष प्रकार के कोषों व करों के प्रावधान करने के बाद बचे आधिक्य का एक ही भाग होता है। इस आधिक्य पर सम अंशधारियों का ही अधिकार होता है। हाँ, पूर्वाधिकार अंशों की दशा में उन्हें इस आधिक्य पर सम अंशधारियों की तुलना में प्राथमिकता प्राप्त होती है। यद्यपि सम अंशधारियों का इस आधिक्य पर पूरा अधिकार होता है, फिर भी कानूनी तौर पर अंशधारी इसके पूर्ण वितरण के लिए या तत्काल वितरणों के लिए कंपनी को बाध्य नहीं कर सकते। लाभांश का प्रकार। वितरण के स्वरूप के आधार पर लाभांश का निम्न प्रारूप हो सकता है। चलिए अब हम लोग देखते हैं लाभांश के प्रकार कौन कौन से हैं। पहला है नकद लाभांश, कैश डिविडेंड्स। अधिकांश दशा में लाभांश का भुगतान नकद धन के रूप में ही किया जाता है। या सबसे प्रचलित व लोकप्रिय प्रारूप है। आवश्यकता इस बात की है कि कंपनी की तरलता की स्थिति नकद लाभांश देने योग्य हो और नकद लाभांश देने की तरलता पर विपरीत प्रभाव ना पड़ता हो।
दूसरा प्रकार है प्रपत्र लाभांश, स्क्रिप डिविडेंड्स। लाभांश का भुगतान चालू वर्ष के लाभ में से या संचित कोषों में से या दोनों में से किया जाता है। लाभ का अर्थ यह नहीं होता कि कंपनी के पास पर्याप्त नकदी और नकद रूप में लाभांश दिया जा सकता है। यदि कंपनी के पास पर्याप्त रोकड़ नहीं है। लाभांश का अर्थ यह नहीं होता कि कंपनी के पास पर्याप्त नकदी है और नकद रूप में लाभांश दिया जा सकता है। यदि कंपनी के पास पर्याप्त रोकड़ नहीं है और कंपनी लाभांश देना चाहती है तो कंपनी लाभांश की राशि के लिए प्रतिज्ञा पत्र जो कुछ माह बाद देय हो जारी कर सकती है। यदि आवश्यक हो तो शोधनीय लाभांश अधिपत्र भी जारी किए जा सकते हैं। तीसरा प्रकार है ऋण पत्रों के रूप में लाभांश, डिबेंचर डिविडेंड्स। एक कंपनी लाभांश के बदले में अंशधारियों को ऋण पत्र बांड्स भी जारी कर सकती है। ये ऋण पत्र निश्चित अवधि के बाद देय होते हैं और इन पर ब्याज देय होता है। ऋण पत्र के रूप में लाभांश देने का मंतव्य यही होता है कि कंपनी वर्तमान लाभांश का भुगतान भविष्य में करना चाहती है। ऐसा तभी किया जाता है जब कंपनी की तरलता की स्थिति नाजुक हो। चौथा प्रकार है बोनस अंश या स्टॉक अंश। संचित कोष में से नकद लाभांश न देकर उस कोष का पूंजीकरण कर दिया जाता है, अर्थात अंशधारियों को संचित कोष के बदले में समता अंश निर्गमित कर दिए जाते हैं। जब कंपनी की तरलता स्थिति ठीक नहीं होती है और नकद लाभांश देने में असमर्थ होती है तो अंशधारियों को एक एकत्रित भूतकाल के लाभ में बदले में अंश निर्गमित कर दिए जाते हैं। इन अंशों को बोनस कहते हैं। पांचवा पॉइंट है संपत्ति लाभांश, प्रॉपर्टी डिविडेंड्स। लाभांश का यह प्रारूप असाधारण है। इस प्रकार का लाभांश स्कंद के रूप में या प्रतिभूतियों के रूप में हो सकता है। कभी कभी एक कंपनी दूसरी कंपनी के अंशों व ऋण पत्रों को खरीदकर विनियोग के रूप में रखती है। यदि कंपनी इन्हें बेचती है तो पूंजीगत लाभ कर देना पड़ता है, परंतु जब इस प्रकार के विनियोग को लाभांश के रूप में अंशधारियों में बांटा जाता हो तो कंपनी पर कोई कर दायित्व नहीं बनता। संयुक्त लाभांश जब लाभांश का कुछ भाग नकद रूप में तथा शेष अन्य संपत्ति के रूप में दिया जाता है उसे संयुक्त लाभांश कहते हैं। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप लोग लाभांश के मीनिंग को बहुत ही अच्छे से समझे।
ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।